लो गाईज वेलकम टो माइने वीडियो तो गाईज आज हमेरे पास है बोच का ये परेशर जिससे हम लोग गाली दोते हैं और बोच का एल-130 मडल परेशर है तो गाईज हम इसका आज मोटर को चेंज करने वाले हैं इसके मोटर में थोड़ा सा प्रोब्लम है और हमने एक परेशर का पड़ा था और इस मोटर को आज हम लोग चेंज करने वाले हैं और देखते हैं कि ये जो हमारा मसीन है इसके अंदर आखिर में क्या-क्या है और इतना परेशर कैसे बनाता है तो चलिए इसको पहले हम लोग इसको खोलते हैं प्रोब्लम है तो प्रोब्लम है और देखते हैं हमारा जो परेशर मसीन है खोल गया है और एक पाटे है और दूसरा पाट के है जिसमें पूरा मसीन इसका लगा हुआ है तो देखते हैं इसका मोटर दिया कहा है तो सबसे पहले निकाल देते हैं और यह निकल जाएगा और इसके बाद इसको निकाल को रख देंगे साइड में इसको निकलने के लिए सब्सक्राइब हमें यहां का जो इसक्रूल है उसको कुलना पढ़ेगा कर लो तो अजा हमें, किम निकलने कStंग क्स अखार बेह सकी करें पुरूल और हमेंजे खdingलús निकलन का बामें का जाएगार निक आएगार के लिएった हमाना आएगां का अ क्व हमाना इसको करेंगा निकलना काल kण हमाना पाम थाला हमाना पा एाल पाम पर मैं ऑमता हूं तो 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 गाइज हमारा जो जो भी इसमें मोटर है पूरा सेट अप इसी में है और इसका हम लोग देखते हैं मोटर का है देखते हैं मोटर इसका अंदर होगा को जो खाएज को निकालने के बाद हमयरा उठेख रहा है और सेब यहीं मोटर है और मोटर को होड़ें चेंज को इसके लिए हमें स्कूरू को खोलना पड़ेगा यहां से तो पैनले गाइट यह यहाई बस यहाई बबबबबबबबबब अब अब strat Radu और एह रहा हमारा पूरा ना मोटर कि दोनों विल्कुल सेम है चुशन है यहाई फटाफट से इस मोटर को हटाते हैं और यहाँ पर देख पा रहेंगे और मसीन हमारा जो इतना बड़ा दिया है लेकिन इसमें जो पूरा सिस्टम है इतना छोटा में सिमित है पूरा सिस्टम है तो फाइनली गाइज आप देख लिया होंगे कि हमारा जो बोच का प्रेसर है उसका मोटर कैसे चेंज करते है और हमारा यहां पर मोटर हो गया है तो जैसे हम लोग इसको